अस्सलाम वालेकुम। वर्चुअल यूनिवर्सिटी का New Semester जो कि फॉल 2022 है, इसकी प्रॉपर क्लासेस जो हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं और आपको एक तमाम सब्जेक्ट्स की अनाउंसमेंट में भी एक ग्रेडिंग स्कीम के हवाले से एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आ रही है जो कि आज हम इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप मेरे Channel पर नए हैं तो मेरे Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। आपके तमाम सब्जेक्ट जो कि आपने कोर्स सिलेक्शन में सेलेक्ट किए हैं उनमें एक कॉमन अनाउंसमेंट जो है वो आ रही है, वो हम डिस्कस कर रहे हैं। उसमें आपकी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपकी ग्रेडिंग Activities के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। चलते हैं हम अनाउंसमेंट की तरफ। तो यहाँ पे आपको ग्रेडिंग स्कीम के हवाले से और एग्ज़ाम्स के बारे में बताया जा रहा है। पहले तो आपको ये बता रहे हैं कि जो भी आपने क्वेश्चन करना है वो जो आपकी वीडियोस के नीचे एमडीबी होता है, बॉक्सेस ओपन होते हैं, उसमें अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। बाकी आपने जो आपकी अनाउंसमेंट्स वगैरह आती रहती हैं उनको आपने जो है वो विज़िट करते रहना है। उसके बाद में एक मेन चीज़ जो कि tentatively we will follow the following grading scheme in this course, तो ये हर कोर्स की इंडिविजुअली होगी, मेजॉरिटी की यही है। इसमें आपकी सेमेस्टर वर्क जो है वो आपका पूरा सेमेस्टर वर्क जो है वो असाइनमेंट्स की थ्री परसेंटेज होगी, जीडीपी की थ्री परसेंट, क्विज़ की नाइन परसेंट और मिड टर्म एग्ज़ाम्स की ट्वेंटी परसेंट। तो ये टोटल जो आपके फोर्टी परसेंटेज जो आपकी फाइनल में काउंट होगी, ठीक है। जबकि finalterm Exams जो है वो आपके सिक्सटी परसेंटेज के काउंट होंगे आपके फाइनल में, ठीक है। अब आपने करना यहाँ पे क्या है, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि रेड में लिखी गई है, it is mandatory for student to appear in the mid term semester examination if a student fails to obtain the minimum twenty percent in his or her semester work. Semester work कौन सा होगा? ये तमाम वाला, इसमें सब चीज़ें आएंगी जो ब्लू में है। अगर कोई स्टूडेंट्स इन तमाम चीज़ों को मिला के फोर्टी परसेंट बनते हैं, तो कोई अगर स्टूडेंट मिनिमम ट्वेंटी परसेंट जो इसमें से नहीं गेन कर सका तो उसको finalterm में बैठने नहीं दिया जाएगा। मतलब ये है, ये जो पूरी ब्लू में Activities हैं आपकी, ये आपकी सेमेस्टर वर्क कहलाएगी। इसमें आपके मिड टर्म एग्ज़ाम्स भी शामिल हैं और आपकी सारी Activities भी शामिल हैं। इन सब Activities का आपको एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट लेना है, ठीक है। अगर आप हम इनको इन सब Activities को मिला के हंड्रेड परसेंट कंसिडर कर लें तो उसका ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। अगर सौ marks कर लें तो सौ में से बीस marks इन सब में मिला के आने चाहिए, फिर आपको जो है वो अपेयर किया जाएगा finalterm exam के लिए। अब कुछ स्टूडेंट्स ये भी इसमें डुअल जो राय दे सकते हैं कि इस ये टोटल जो है वो फोर्टी परसेंट है, तो अगर इसका ट्वेंटी परसेंट लेंगे वो तो फिफ्टी परसेंट हमारा बनेगा। कि मतलब अगर हम जो मिड में तो इस तरह फिर अगर मिड में कम marks लेंगे या किसी की असाइनमेंट या जीडीपी या क्विज रह जाते हैं वो तो बिल्कुल ही फाइनल में जा ही नहीं सकते। तो ऐसी बात नहीं है, ठीक है। आप लोगों ने इन तमाम Activities में एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट marks gain करने हैं, जिसकी वजह से आप जो है वो ट्वेंटी परसेंट जो रूल चलता था पहले वही वाला है इसमें। फिर आपको finalterm में अपेयर कर दिया जाएगा। और उसके बाद में बाकी आपको यही एडवाइस किया जा रहा है कि आपने तमाम जो कोर्सेज़ को है उनकी जो लेक्चर्स हैं उनको आप ध्यान से सुनें और उनकी Activities को प्रॉपर अटेंड करें, ठीक है।
To manage the workload of your registered course, it is advised to make a proper study plan for each course. मैं ख़ुद भी यही रिकमेंड करता हूँ कि आप अपनी प्लानिंग के थ्रू अपनी जो है जो अपने लेक्चर्स को अटेंड करें और अपनी हैंडआउट्स को लाजमी प्रिपेयर करें, ठीक है। बाकी आपने अपनी हर सब्जेक्ट की जो है वो अनाउंसमेंट देख लेनी है और कोई क्वेश्चन हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे मुझसे आप राब्ता कर सकते हैं। Hope for the best to all students. अपनी मेहनत जारी रखें क्योंकि आपके ट्वेंटी सिक्स दिसंबर से आपके मिड टर्म एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। Best of luck to all student for their new semester.